नहीं नहीं नहीं, ये दबंग फोर की शूटिंग नहीं चल रही है और ये जो गेरुए में लिपटे हुए शख्स हैं ये सलमान भाई भी नहीं है, लेकिन एटीट्यूड पूरा सल्लू भाई टाइप ही है, फुल ऑन दबंग। मिलिए बीजेपी के छुटभैये नेता pravesh shukla से। Editor play the footage once again. देखिए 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 देखिए, अरे समझ में नहीं आ रहा है कि शुक्ला जी को पुलिस पुलिस स्टेशन ले जा रही है या वो पुलिस को पुलिस स्टेशन ले जा रहे हैं, और हो भी क्यों नहीं, यह एटीट्यूड। राजनीति में बहुत बड़ा कदम रख रहे हैं pravesh shukla जी। हाँ, और अब बस पार्टी टिकट ही दूर नहीं है, लोगों का प्यार तो पहले से ही उमड़ रहा है, गद्दी तो पक्की है और फिर फॉर्च्यूनर भी आ जाएगी। अब आप पूछोगे कि pravesh shukla ने ऐसा क्या कर दिया है? अरे भाई, उसने वही काम किया है जो हर छुटभैया नेता को करना पड़ता है लाइमलाइट में आने के लिए। हम्म, अब आप एडिटर टाइप आंसर मत देना कि उसने कुछ विकास कर दिया है किसी एरिया का। विकास तो दिखावा है, असल में तो जलाना है, भिड़ाना है, अस वर्सेस देम का काम करना है, अपनी मर्दानगी दिखानी है, हैं? तभी उसी के बाद तो वोटर बोलता है हाय मर जावा। शुक्ला जी ने भी वही कर दिया। एक हफ्ते पहले एमपी के कुबरी गांव के पंचायत भवन के पास एक दुकान के सामने pravesh shukla ने कोल कम्युनिटी के एक आदिवासी labourer के ऊपर खुलेआम सबके सामने मूत्र विसर्जन करना शुरू कर दिया। दुकानदार दीन दयाल साहू ने न्यूज लॉन्ड्री को यह बताया कि उसने इस घटना की रिकॉर्डिंग ली अपने फोन पर और रोकने भी की, की भी कोशिश की शुक्ला जी को, लेकिन शुक्ला जी पावर के म, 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 मेरा मतलब है शराब के नशे में इतना धुत थे कि धार उनसे रुकी ना, लेकिन इतना भी नशे में नहीं थे कि उनका निशाना चूके। एक लाचार बेचारा आदिवासी जो उस दुकान में अपना फोन का रिचार्ज कराने आया, उसने शुक्ला जी से कुछ कहा भी नहीं, लेकिन यह बर्बरता उसके साथ हुई क्योंकि मालूम था कि वो बेचारा क्या कर लेगा। अब नेता टाइप लोग आए दिन हमारे ऊपर हगा करते हैं और हम उसे अमृत मानकर निगल भी लेते हैं। तो छुटभैये नेता pravesh shukla ने सोचा होगा कि थोड़ा मूत्र विसर्जन कर दिया तो क्या बिगड़ जाएगा। सत्ता के करीबी लोगों के पास कितना पावर होता है यह बताने की जरूरत नहीं है। गांव वालों ने तो यहां तक बताया है कि pravesh shukla की तो तरफदारी वहां की पुलिस तक करती है और वो अपने आप को एमएलए का रिप्रेजेंटेटिव बताकर गांव में अक्सर दबंगई करते हैं। अब यह मामला वही खत्म हो जाता, किसी को कानों कान खबर ना होती, लेकिन भाई प्रॉब्लम यह है कि है डिजिटल इंडिया और सोशल मीडिया पर यह क्लिप गलती से वायरल हो जाता है, गांव से लेकर ग्लोबल एक हफ्ते में वायरल। हमारे देश की छवि पूरी दुनिया के सामने ऐसे प्रतीत होती है कि सत्ताधारी पार्टी का एक छुटभैया नेता एक गरीब आदिवासी के ऊपर मूत्र विसर्जन इस तरीके से कर रहा है खुलेआम। मेरा देश बदल रहा है मित्रों।
जब ऐसे चित्रों के बाद हमारे देश की आलोचना होती है तब हम तिलमिला उठते हैं, उल्टी करने लगते हैं, बोलते हैं अरे ऐसा बोला क्यों, आग बबूला हो जाते हैं। अरे ये चू टाइप हरकतें करोगे तो दुनिया बोलेगी नहीं, दुनिया थूकेगी नहीं तो और क्या होगा। और पिक्चर तो अभी शुरू हुई है मेरे दोस्तों। अब उसके बाद क्या होता है? pravesh shukla को क्या पश्चाताप होता है? क्या वो माफी मांगने जाता है? क्या वो कहता है मैं प्रायश्चित करूंगा? ये अमृत काल है, ये अमृत काल है where might is the right. और pravesh shukla ने नेता टाइप लोगों से अच्छी ट्रेनिंग लेकर रखी है, दिखता है, क्योंकि सबसे पहला काम इन्होंने किया कि ये अंडरग्राउंड हो गए, पकड़ लो अब मुझे। वीडियो वायरल हो गया और ज्यादा प्रेशर बना सरकार पर, तो सरकार ने कहा कि हम एनएसए लगाएंगे। यह खबर आने के बाद यह पता चलता है कि एक स्टैंप पेपर पर एक दस्तखत करवाया गया उस बेचारे tribal से कि यह सब झूठा है, ऐसा कुछ नहीं हुआ था, कोई मूत्र विसर्जन नहीं हुआ था, यह वीडियो फेक है। हो भी सकता है। अभी तो हमने हाल ही में हम ही ने आपको यह बताया था कि किस तरीके से एआई पावर्ड फेक वीडियो हमारे देश को तहस नहस कर सकती है, क्योंकि क्या सच है क्या झूठ है समझ में ही नहीं आएगा। तो हो सकता है इस वीडियो के पीछे पाकिस्तानी आईएसआई, अमेरिकन जॉर्ज सोरोस या खान मार्केट गैंग का हाथ हो, या तीनों मिले हो। अरे भैया, देश के खिलाफ साजिश क्यों नहीं हो सकती है? शुक्ला जी आफ्टर ऑल रिप्रेजेंटेटिव हैं, वहां के MLA kedarnath shukla के खास माने जाते हैं। तो हो सकता है हमारे देश को अटैक किया गया हो, हमारे देश को कमजोर करने के लिए यह एक फेक न्यूज लॉन्च किया हो। पेशाबी pravesh shukla के पिताश्री रमाकांत शुक्ला ने भी ऐसी बात कही। उन्होंने मीडिया को यह बताया कि यह ऑपोजिशन की साजिश हो सकती है क्योंकि उनका होनहार बेटा बीजेपी एमएलए का रिप्रेजेंटेटिव है, उनका प्रतिनिधि है, और इसके लिए फुल इन्वेस्टिगेशन की मांग की गई। उधर वीडियो और वायरल हुआ और अखबारों में बात आने लगी, सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। तो MLA केदारनाथ ने वही किया जो उनकी पार्टी अक्सर करा करती है। केदारनाथ शुक्ला ने पड़ला झाड़ लिया, बयान दे दिया कि ये प्रवेश फवेश मैं इसको नहीं जानता हूं, ये मेरा कोई प्रतिनिधि नहीं है, हां जरूर ये मेरे इलाके से है तो मैं इसको जान जरूर सकता हूं। अब पुलिस भी आई हरकत में, इतना ज्यादा प्रेशर बन रहा था, केस रजिस्टर किया IPC section 294 obscene acts and songs 504 intentional insult with intent to provoke breach of peace and SC ST prevention of atrocities act के साथ साथ उन पर एनएसए भी लगाया गया है। मामा जी से लेकिन पूछा गया, ये सब केस वेस तो चलता ही रहता है, ये बताओ कि bulldozer कब भेज रहे हो? आफ्टर ऑल शुक्ला नहीं सरनेम कुछ और होता तो अभी तक bulldozer पहुंच चुका होता, घर तहस नहस हो चुका होता, बराबर हो चुका होता, एक bulldozer जिहाद तो छिड़ी चुकी होती। भारी विडंबना, सबका साथ सब पर हथौड़ा तो दिखाना पड़ेगा, क्योंकि भाई ये सभी के साथ ये इंस्टेंट जस्टिस होता है। तो फाइनली फिर शुक्ला जी के घर पर भी bulldozer पहुंचा और इंस्टेंट इंसाफ दिया गया। देखो आजकल लोगों को कोर्ट कचहरी में वैसे में भी कोई इंटरेस्ट नहीं है, घर गिरा कि नहीं, bulldozer चला कि नहीं, बस यही देखा जाता है कि भैया जस्टिस हुआ है कि नहीं। हालांकि मैं ये मानता हूं कि कम से कम इस केस में pravesh shukla जी के साथ वही किया जाना चाहिए जो उन्होंने किया। मैंने आराम से उनको बैठाकर उन पर वही कांड करना चाहिए जो उसने उस बेचारे tribal के ऊपर किया। आपको क्या लगता है?
शुक्ला जी पर कैसी कार्रवाई होनी चाहिए, खासकर कि हमारे देश को इस तरीके से बदनाम करने के लिए। और देखो कमेंट्स में तुम जो भी नीचे लिखो ना, फर्क ज्यादा नहीं पड़ता है कि कुछ ही दिनों में शुक्ला जी छुटभैया नेता बनकर अंदर गए हैं और नेता टाइप आदमी बनकर बाहर आएंगे। Us versus them, victim card खेलना, कंस्पिरेसी एंगल दिखाना, सब कुछ समझ में आ गया है। हो सकता है कुछ दिनों में नेहरू की गलती भी सामने आ जाए, खतरे में तो हम ऑलरेडी हैं ही। इस केस में बस हैरानी इस बात की हुई है कि सडनली जनता जागरूक हो गई फॉर अ चेंज, बोली ऐसे कैसे बीसी, और फिर नेता टाइप लोगों को, पुलिस को एक्शन लेना पड़ा। लेकिन ऐसा मूत्र विसर्जन तो हमारे ऊपर रोज हो रहा है। हमें या तो उसकी बांस नहीं आती है या तो हम मानसून समझकर उसका आनंद ले रहे हैं। बड़े बड़े यूट्यूबर्स चाइनीज ऐप्स को डिलीट करते हैं, दिखाने की कोशिश करते हैं कि चाइना को कैसा तमाचा मारा है हमने। बड़े बड़े न्यूज एंकर्स ये कहते हैं कि रुपया डॉलर को मात देने वाला है, हम डॉलर को खत्म कर देंगे, तहस नहस कर देंगे। लेकिन जब सच सामने निकलता है तो पता चलता है कि बड़े बड़े कंपनीज रशिया को चाइनीज करेंसी युआन में पेमेंट दे रहे हैं। चाइना का जो ड्रीम है ग्लोबल डोमिनेशन को, उसको हम फीड कर रहे हैं। आओ भैया हमसे चाइनीज करेंसी ले लो। हैं, चाइना जो हमारे जमीन पर बैठा हुआ है, चाइना जो हमारे लिए सबसे बड़ा इकोनॉमिक थ्रेट है, हम उसके चीयर लीडिंग कर रहे हैं। यह है सच्चाई। ओडिशा में ट्रेन दुर्घटना होती है, डे वन से हमें मालूम है क्यों हुई है, लेकिन लोगों का गुस्सा ठंडा करने के लिए, डाइवर्ट करने के लिए साबोटाज, हिंदू मुसलमान, कुछ तो गड़बड़ है। उसके बाद जब गुस्सा ठंडा, जब लोग भूल चुके हैं क्या हुआ, फिर सामने आता है ट्रुथ कि भैया ये तो हमारी प्रॉब्लम थी, ये तो हमारा टेक्निकल फॉल्ट था, उसको देखा भी नहीं गया इतने सालों से, फिर हुआ ये घटना। दो महीनों से मणिपुर जल रहा है, 120 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं, बिहेडिंग हो रही है, लेकिन प्रधानमंत्री एक ट्वीट तक नहीं करते हैं। वही जनता भी, जनता को तो ज्यादा इंटरेस्ट है फ्रांस में क्या हुआ, आग लग गई फ्रांस में। तब सारे गोदी मीडिया के सवाल आते हैं कि फ्रांस में क्या हो रहा है, जॉब्स का कोई ठिकाना नहीं है, अमीर नोट पर नोट छापे जा रहे हैं और आदमी एवरेज इंडियन पर कैपिटा औसतन आमदनी, बांग्लादेश से हम लड़ाई कर रहे हैं। लेकिन मुंह से दो सवाल नहीं निकल सकते हमारे कि अरे भैया वो अच्छे दिन कब आएंगे, क्या यही है अमृतकाल? आ गलत सवाल पूछ ही नहीं सकते हो, क्योंकि अमृतकाल तो है ही नहीं, नाम तो बदल दिया गया है। प्रधानमंत्री ने कहा है कि अमृतकाल आप नहीं बोल सकते हो, अब आप इसे बोलोगे कर्तव्य काल। इसका मतलब है कर्तव्य करो और फल की अपेक्षा मत करो, और सवाल तो बिल्कुल मत पूछो, अगर सवाल पूछोगे तो तुम्हारे ऊपर मूत्र विसर्जन कर दिया जाएगा। आज भी लोग हैं जो इस पूरे घटना को डिफेंड करने आए हैं, शुक्ला जी को डिफेंड करने आए हैं, इनके लिए मूत्र विसर्जन अमृत से कम नहीं है। लेकिन जो असली Deshbhakt हैं वो ये बात समझ चुके हैं कि अगर आज सवाल नहीं उठाओगे, सरकारी मंत्री और उनको गुंडों को अगर काबू में नहीं रखोगे, तो कल ये तुम्हारे ऊपर मूत्र विसर्जन करेंगे, गारंटी ले लो, और तब तुम्हें बचाने वाला कोई नहीं रहेगा। तो मित्रों, अपने नेता टाइप लोगों को थोड़ा शौचालय भेजो और अपने आप को और अपने देश को थोड़ा स्वच्छ बनाओ।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।